बाजी ये लगा है कि कल कल एक होने वाला है चैलेंज। चैलेंज होने वाला है कि कौन कितना पी सकता है नेपाल में।
नेपाल में नेपाल में।
इंडिया में नहीं खास करके बिहार में तो बैन है तो बिहार में सोचिए।
बारह बजे तक जगे रह गए। इसी उम्मीद में कि अब बारिश छूटेगा तो अब कहीं मैच होगा। बारिश छूटेगा तो मैच स्टार्ट होगा। इसी उम्मीद में जो है ना, बारह बजे तक कल जगे रह गए। वैसे तो दस बजे के आसपास में हर दिन सो जाते हैं, लेकिन बारह बजे तक कल जगे रह गए। नींद भी नहीं आ रहा था क्योंकि कल दिन में इतना सो लिए थे ना, दिन में इसलिए सोए थे क्योंकि रात भर जग के मैच देखेंगे, लेकिन ये ससुरा इतना ना बारिश हुआ, इतना ना बारिश हुआ कि क्या कहते हैं, मैच ही नहीं हुआ। सुन रहे हैं कि आज होने वाला है, कल मैच तो होगा ही फाइनल। अब देखिए आज अगर बारिश नहीं हो रहा है तो फिर हो जाएगा सही से मैच, अगर बारिश हो जाएगा फिर दिक्कत हो जाएगा। अच्छा कल जो लोग टिकट कटवा के गया हुआ था फाइनल देखने, वो सबको कितना तकलीफ़ हुआ होगा, नहीं? दर्शक सब जो स्टेडियम में प्रेजेंट था, मौजूद था, उसका बात हटाइए, उसका बात छोड़िए। पूरे देश में, पूरे दुनिया में जितना भी लोग था ना, सब यही मना रहा था, यही भगवान से दुआ कर रहा था, मांग रहा था कि हे भगवान बस ये बारिश कैसे भी छूट जाए, आज का मैच हो जाए, समझे, और कुछ नहीं चाहिए आज के लिए, बस मैच कैसे भी देख लें। हम भी यही मांग रहे थे भगवान से, लेकिन भगवान किसी का नहीं सुने, किसी का नहीं सुने। मैच नहीं हो पाया तो कल बहुत सही में दर्शक सब जो वहाँ पे गया होगा इस उम्मीद में कि जा रहे हैं फाइनल देखेंगे, कितना खुश होगा। पूरे रिश्तेदार में एकदम चर्चा चल रहा होगा कि हाँ फलना गया है फाइनल देखने, स्टेटस लगाया होगा, पोस्ट डाला होगा, लेकिन गया तो उस सब के भी साथ कांड हो गया है। एक तो स्टेडियम में उतना बढ़िया से दिखता नहीं है मैच, समझे कि नहीं। आराम से टीवी पे देखिए मैच, बैठ के आराम से सामने, वो दिखता भी है कि कौन खेल रहा है, कौन बॉलिंग करा रहा है, कौन क्या कर रहा है। स्टेडियम में वो सब इतना दूर दूर पर रहता है, वहाँ से उतना क्लियर भी नहीं दिख पाता है, फिर भी लोग जाता है देखने के लिए। लोग हाँ कुछ लोग खेल देखने जाता है, कुछ लोग अभी चल रहा है ना ट्रेंडिंग में कि क्या क्या देखने जाता है, रसियन है तो कोरियन है तो क्या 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 है, ये सब भी रीज़न है। कोई चीयर गर्ल्स को भी देखने जाता है, सही है, जाओ देखने जाओ, लेकिन मैच देखने का मज़ा अगर आगे सीट मिल रहा है, चाहे अगर वीआईपी बॉक्स में बैठने का जगह मिल रहा है, सीट मिल जा रहा है, तब तो फिर देखने में मज़ा आएगा, नहीं तो ऐसे ही जो है ना मज़ा नहीं आता है देखने में। अभी हम लोग का चिकन पार्टी होने जा रहा है, अभी बज रहा है दोपहर का तीन, समझ रहे हैं, और चिकन पार्टी में हम लोग पाँच छः लोग हैं। ये जो पार्टी हो रहा है ना, इसका कोई मतलब नहीं बनता है, समझे, क्योंकि आज शाम में हम लोग को जाना है भोज में। भोज तो अभी भी है, दो तीन बजे भी एक भोज था, लेकिन भोज छोड़ दिए हैं और घर का खाना भी छोड़ दिए हैं। पहले से कोई प्लानिंग नहीं था कि आज पार्टी भी होने वाला है। अभी एक भैया आ गए थे तो उन्हीं से बात करने में लग गए थे, तो वही क्या बता रहे थे कि ये चिकन पार्टी हो रहा है इसका कोई मतलब नहीं बनता है समझे। यही अगर कल होता तो चलिए एक पार्टी हो जाता। और अभी मान लीजिए अभी तीन बज रहा है अभी से बनाना स्टार्ट करेंगे तो कम से कम एक घंटा लगेगा टाइम ठीक है। चार चार बज जाएगा उसके बाद उसके उसके बाद खाते पीते पाँच छः बज जाएगा ठीक है। उसके बाद नहाएँगे उसके बाद आ जाना है तिलक में उसमें जाके क्या करेंगे बस जाके घूम फिर के चले आएँगे। चूल्हे का इंतज़ाम हो चुका है चार गो ईंटा से चूल्ही बना दिए हैं थोड़ा सा जरना भी है और चिकन साफ़ कर लिए हुए हैं प्याज व्याज सारा काट लिए हैं। हो चुका है शुभारंभ जैसा कि देख सकते हैं आँच लग चुका है लेकिन ये आँच जो है ना बहुत डिस्टर्ब कर रहा है बार बार बुझा जा रहा है। तो अब जाके मीट बनना स्टार्ट हो चुका है। इधर देख लीजिए यहाँ पे है प्याज और इधर है तेल और मसाला उसाला उधर है रोड के उस पार। और ये देखिए ये जो ये कांड हो गया है लड़का को भेजे थे मीट लाने के लिए एक के जी और देखिए क्या उठा के ले आया है। पहले तो ये एक के जी मीट नहीं है आधा किलो मीट लाया है और ऊपर से सड़ल मीट सब उठा के ले आया है। बताइए अब क्या किया जाए ठग लिया उसको। क्या कीजिएगा लेकिन चलिए जो है सो उसी में करना पड़ेगा खाना पड़ेगा। क्या करें आ गया है तो आ गया है। तो मीट अभी आधा स्टेज पे आ चुका है मतलब कि आधा बन के तैयार है और आधा बनने में अभी मात्र पाँच मिनट का टाइम लगेगा समझे। इतना ज़्यादा गर्मी है ना इतना ज़्यादा धूप है कि जो जरना जो हम लोग लगाए हैं ना इसे ही रगड़ दिए हैं ई बाँस ही बाँस में आग पकड़ लिया है। अभी मात्र दस मिनट में बन के तैयार हो जाएगा मीट उसके बाद खा पी के हम लोग रेडी हो जाएँगे। हम लोग का मीट फाइनली बन के तैयार है देख रहे हैं कितना एकदम लालम लाल है। आ हा हा मज़ा आएगा ये खाने से पक्का सुलुआ उखड़ेगा ये तो बात हम जानिए रहे हैं लेकिन क्या कीजिएगा मज़ा इसी में ना। अभी गए हैं लोग रोटी वोटी लाने चावल वावल लेके आ रहे हैं तो थोड़ा नाश्ता कर लेंगे समझे। और यहाँ से नाश्ता करके फिर नहा वहा के फिर चलते हैं तिलक उलक में वहाँ पे देखते हैं क्या है कुछ है। आईपीएल भी है आज समझे आज फाइनल आईपीएल है तो दोनों देखना है समझे। अभी हम लोगों का चिकन का पार्टी चल रहा था लेकिन चिकन का पार्टी चलते चलते चिकन ख़त्म होते होते तक एक बाजी लगा है यहाँ पे इन चारों के बीच ठीक है। कल आ? नाम नाम सब जान रहा है वैसे एक बार बता देते हैं इनका नाम हुआ कुणाल सिंह आप है आलोक सिंह आप है सुबोध सिंह और आप है रंजीत सिंह।
मास्टर साहब।
अच्छा चलिए उ, उत, उतना डिटेल नहीं बताना है। बाजी ये लगा है कि कल कल एक होने वाला है चैलेंज चैलेंज होने वाला है कि कौन कितना पी सकता है नेपाल में इंडिया में नहीं खास करके बिहार में तो बैन है तो बिहार में सोचे ही मत नेपाल में ये कल का चैलेंज है।
नेपाल में नेपाल में।
और बाजी ये है कि जो जितना ज़्यादा पिएगा ठीक है वो होगा विनर और जो सबसे कम पिएगा उसको रुपया भरना होगा अंतिम में चाहे वो सिस्टम दस हज़ार का खरीदा है चाहे बीस हज़ार का खरीदा है रुपया उसी को भरना है। हाँ हाँ पेमेंट उसी को करना है।
जो पहले उठेगा पेमेंट उसी को करना है।
तो कल अगर रहेंगे साथ में तो पक्का हम ज़रूर दिखलाएँगे कि कौन जीतता है कौन हारता है।
गलत हो गया वो पैसा।
हाँ और हाँ और एक और देखिए बाजी तो दूर की बात है बाजी इस चीज़ का है कि पीने के बाद जिसका बोली लड़खड़ा गया पैसा वही देगा पेमेंट वही करेगा।
बस पेमेंट वही करेगा।
मतलब कि ये देखना है कि कौन कितना हद तक पचा सकता है किसके पास कितना कैपेसिटी है। ठीक है तो अगर रहेंगे कल तो ज़रूर दिखलाएँगे ज़रूर बताएँगे समझे टेंशन मत लीजिए।
एकदम एकदम।
तो अभी कल शाम के छः बजे कल का व्लॉग इंतज़ार कीजिएगा।
कल शाम के छः बजे।
और आज के व्लॉग में तो यही सब था पार्टी हो गया यहाँ पे भरपेट खा लिए हैं। अब चलते हैं नहा वहा के तिलक में फिर से खाने।